क्या आपको पता है कि ताज महल को 50 कुओं के ऊपर बनाया गया है और ताज महल को बनाने वाले मजदूर ने शाहजहां से नाराज होकर जानबूझकर ताज महल में एक बड़ी गलती भी छोड़ दी थी। इस वीडियो में मैं आपको ताज महल से जुड़े कुछ ऐसे रहस्यों के बारे में बताऊंगा जिन्हें जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ऐसा माना जाता है कि ताज महल का निर्माण साल 1631 में शुरू हुआ था और साल सोलह में बनकर तैयार हुआ और इसे आज भी निर्माण कुशलता का एक विशाल नमूना कहा जाता है। शोधकर्ताओं ने इस पर कई शोध किए हैं और उनका मानना है कि ताज महल के नीचे हजार से भी ज्यादा कमरे हैं। उनका मानना है कि ताज महल जितना ऊंचा है, धरती के अंदर उतनी ही गहराई तक बनाया गया है। जिस जमाने में ताज महल को बनाया गया था, उसे जमाने में किले से बाहर निकालने के लिए कई रास्ते बनाए जाते थे और ऐसा ही ताज महल के अंदर भी है। इसके नीचे से एक रास्ता भी है जो कहीं बाहर निकालता है, लेकिन ताज महल के रहस्यमय तहखानों की तरह उसे रास्ते को भी शाह जहां के समय से ही बंद करवा दिया गया। आपको यह जानकर जरूर हैरानी होगी कि ताज महल का रंग भी बदलते हैं। सुबह देखने पर ताज गुलाबी दिखता है, शाम को दूधिया सफेद और चांदनी, रात में सुनहरा दिखता है। ऐसा सफेद संगमरमर पर सूरज और चांद की रोशनी पड़ने के कारण होता है। ऐसा कहा जाता है कि ताज महल के निर्माण के वक्त भूत और चीनी इसकी नींव नहीं रखना देते थे। वे बार बार इसे ध्वस्त कर देते हैं। ऐसे में शाहजहां ने भूत जिनको वहां से भागने के लिए इमामों की राह ली। इमामों ने शाहजहां को बारह में बुखारा शहर के पीर हजरत अहमद बुखारी को बुलाने का सुझाव दिया था। तब बादशाह के बुलावे पर पीर अपने चार भाइयों और सैकड़ों सहायकों के साथ आगरा आए। चारों पीर बंधुओं ने आगरा में ताज महल के न्यू परिसर में पहुंचकर कुरान के करने पड़े थे। इसके बाद शाहजहां के हाथों नींव रखवाकर ताज महल को बनवाने का कम शुरू कराया गया। तब कहीं जाकर इसका निर्माण शुरू हो सका। इन कर पीर बंधुओं की मजार ताज महल के चारों तरफ बनी हुई है। माना जाता है कि जब तक ये मजार यहां है, तब तक ताज महल को कुछ भी। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने 22 कमरों को इसलिए बंद कर रखा है ताकि इस कमरे में छिपे समुदाय के चलते भविष्य में दंगे ना हो। सबसे मजेदार बात तो यह है कि कुतुब मीनार नाम की जिस इमारत को हम सबसे ऊंची इमारत कहते हैं, ताज महल उससे भी ऊंचा है। कुतुब मीनार को देश की सबसे ऊंची इमारत कहा जाता है, लेकिन इसकी ऊंचाई ताज महल के सामने छोटी पड़ जाती है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार ताज महल कुतुब मीनार से पांच फीट ज्यादा ऊंचा है। ताज महल को देखने के लिए एक दिन में हजारों लोगों की भीड़ इकट्ठी होती है। पूरी दुनिया में कोई ऐसी दूसरी इमारत नहीं है जहां एक दिन में इतने सैलानी इकट्ठे होते हो। ताज महल को देखने के लिए पूरी दुनिया से बारह हजार के आसपास सैलानी हर रोज आगरा की ओर रवाना होते हैं। क्या आप शाहजहां के सपना के बारे में जानते हैं, जो उन्होंने अपनी बेगम मुमताज महल के लिए नहीं बल्कि अपने लिए देखा था? काले ताज महल का सपना। शाहजहां चाहते थे कि मुमताज के लिए बने सफेद ताज महल के बाद वे अपने लिए काला ताज महल बनवाएं।
लेकिन जब उन्हें उनके बेटे औरंगजेब ने कैद कर लिया तो यह सपना हमेशा के लिए सपना बनकर ही रह गया। यदि ताज महल की मीनारों पर गौर किया जाए तो आप देखेंगे कि चारों मीनार सीधी खड़ी ना होकर एक दूसरे की ओर झुकी हुई है। इमारत का झुका हुआ निर्माण बिजली और भूकंप के दौरान मुख्य गुंबद पर ऐन गिरने के लिए किया गया था। कुछ लोग तो कहते हैं कि चारों मीनार गुंबद को झुककर सलाम कर रही है, इसीलिए झुकी हुई है। कहा जाता है कि जिन मजदूर ने ताज महल को बनाया था, शाहजहां ने उनके हाथ कटवा दिए थे। लेकिन इतिहास में वापस लौटा जाए तो ताज महल के बाद भी कई इमारत को बनवाने में उन लोगों ने अपना योगदान दिया था जिन्होंने ताज महल बनाया था। कहा जाता है कि ताज महल शाहजहां ने नहीं बल्कि समुद्रगुप्त ने बनवाया था। जिस जगह पर हम आज की तारीख में ताज महल जैसी भव्य इमारत को देख पा रहे हैं, वहां पहले शिव मंदिर था जिसका नाम तेजो महालय था और उसकी छत से टपकने वाला पानी शिव जी के शिवलिंग पर बूंद बूंद करके टपकता था। इसके पीछे की एक कहानी यह भी है कि जब शाहजहां ने सभी मजदूर के हाथ काटे जाने की घोषणा की ताकि वे कोई और ऐसी इमारत ना बना सकें, तो मजदूर ने इसकी छत पर एक छेद छोड़ दिया ताकि शाहजहां का खूबसूरत सपना पूरा ना हो सके। यह तो सभी जानते हैं कि मुमताज शाहजहां की पत्नी थी, लेकिन शायद ही कोई जानता हो कि वह उनकी तीसरी पत्नी थी। शाहजहां की चौदहवीं संतान को जन्म देते समय उनका निधन हो गया था और उनकी याद में ही शाहजहां ने ताजमहल बनवाया था। ताजमहल को लेकर एक नई कंस्पेरेसी थ्योरी सामने आ रही है, जिसके अनुसार ताजमहल के नीचे के तखानों में कीमती खजाना हो सकता है, क्योंकि मेटल डिटेक्टर से इनके नीचे कई तरह की धातुएं होने की पुष्टि हुई है। लेकिन आर्कियोलॉजिस्ट का मानना है कि इसके अंदर कई ऐसे ऐतिहासिक दस्तावेज भी हो सकते हैं जो हमारे इतिहास को बदल सकते हैं। इन तहखानों की खोजबीन की खबरें तो काफी आई, लेकिन कभी इन्हें खोला नहीं जा सका। इनमें से कई दरवाजे तो खोल गए, लेकिन बाद में उन्हें बंद कर दिया गया। ये थे दुनिया के सबसे बेहतरीन इमारत ताजमहल से जुड़े कुछ ऐसे इंटरेस्टिंगfacts जिन्हें बहुत कम लोग जानते हैं। अगर आपको यह फैक्ट पसंद आए हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लेना, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो आप तक सबसे पहले पहुंच सके।